जो चीज़ आज इसमें हम डिस्कस कर रहे हैं वो है how does ecosystem work. Ecosystem किस तरह काम करता है। अब इसके साथ साथ हम इकोसिस्टम को समझने के लिए कि वो काम कैसे कर रहा है, और बेसिकली वो एक नेचर का एक बड़ा जो है वो बायोस्फीयर का एक छोटा सा हिस्सा है, तो फिर उसके लिए हमें मुख्तलिफ इकोसिस्टम्स मिलते हैं। क्या वो आपस में इंटरलिंक्ड हैं, वो कैसे काम करते हैं, उनका आपस में कोई रिलेशनशिप है या नहीं है, इंटरडिपेंडेंट हैं या नहीं है। तो आज हमने जो है वो इसको फोकस करना है। इसके साथ साथ हम इसमें जो है वो कुछ एग्जाम्पल्स भी डिस्कस करेंगे। जब हम इकोसिस्टम की बात करते हैं तो हमारे पास सबसे पहला जो चीज़ आती है वो दो फैक्टर्स आते हैं। एक हमारे पास बायोटिक फैक्टर आता है, एक हमारे पास एबायोटिक फैक्टर आता है। बायोटिक फैक्टर में हमारे पास लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, माइक्रोब्स वगैरह हैं। और एबायोटिक फैक्टर ये भी एक सेट ऑफ कंपोनेंट्स है जिसके अंदर हमारे पास नॉन लिविंग जो पार्ट्स हैं, फॉर एग्जांपल एयर है, टेम्परेचर है, रेनफॉल है, सॉइल है और ये वाटर है, ये तमाम के तमाम एक जो है सेट ऑफ एबायोटिक जो है वो कंपोनेंट्स है। अब ये जो एबायोटिक कंपोनेंट्स हैं वो जो है इस चीज़ को जो है इंश्योर करते हैं कि वहाँ पे जो रहने वाले एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं, वो वहाँ के जो है वो उस तमाम के तमाम आबो हवा के मुताबिक अडॉप्टेड हों, तभी वो वहाँ पे ज़िंदा रह सकेंगे। जब हम एबायोटिक कंपोनेंट्स को और जो है वो बायोटिक कंपोनेंट्स को देखते हैं तो वो दोनों एक दूसरे के साथ एडजस्टेड होते हैं। तो हम जो है उसमें जब हम ये चीज़ देखते हैं तो फिर हमारे पास एक और जो है वो टर्म आती है जिसे हम कहते हैं इकोजोन्स। इकोजोन्स बेसिकली क्या चीज़ है? इकोजोन्स को देखा जाए तो ये छो जो है वो छोटे छोटे सारे जो है वो जैसे माइक्रो हैबिटेट्स हैं। ये माइक्रो हैबिटेट्स जो हैं वहाँ पे एक जो है वो कंपोनेंट ऑफ एबायोटिक जो है वो कंपोनेंट है वहाँ पे, उसके बाद जो है और वो जो एबायोटिक कंपोनेंट है वो बायोटिक कंपोनेंट जो है उसके साथ अडॉप्टेड है, वो एक छोटा सा इको जोन जो है वो बन जाता है। अब ये इको जोन्स जो है with the altitude, with the temperature, with the rainfall जो है वो वेरी करते हैं। इसमें जो दोनों कंपोनेंट है बायोटिक और एबायोटिक वो एक दूसरे के ऊपर इंटर डिपेंडेंट होते हैं। ये नहीं है कि एक अलहदा चल रहा है दूसरा अलहदा चल रहा है। इसलिए नेचर जो है वो उन दोनों को एक दूसरे के साथ जोड़ के रखती है, दोनों का एक दूसरे के बगैर जो है वो गुजारा नहीं है। अब जब एबायोटिक और बायोटिक कंपोनेंट्स जो है वो स्मूथली जो है वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ डिपेंड जो है एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेबल हैं, तो क्या होगा? वो जो सन जहाँ से लाइट का जो वो सोर्स है, एनर्जी का जो सोर्स है, सन रेज, वो उस जो है इकोसिस्टम के लिए, उस इको जोन के लिए जो है वो एक स्टार्टअप है, उसकी एनर्जी जो है वो उसके लिए स्टार्टअप है।
इस आ, की वजह से जो प्लांट हैं, जो एनिमल्स हैं, वहाँ पे जो है वो एनर्जी फ्लो आएगा। वो एनर्जी जो सन से आई है वो प्लांट्स के अंदर डिपॉजिट होगी, प्लांट से आगे एनिमल्स के अंदर डिपॉजिट होगी। तो जो पहला स्टेप है जहाँ पे प्लांट्स ने जो है वो उस लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया है, तो वो वहाँ पे क्या जो है वो बायोमास जनरेट होना शुरू होगा। बायोमास जो है वो प्लांट मटेरियल बेस्ड जो है वो मैटर है। अब प्लांट मटेरियल में वुड भी आ जाती है, एग्रीकल्चर रेजिड्यूज़ भी आ जाते हैं, वुडन रेजिड्यूज़ भी आ जाते हैं। ये वो सारे के सारे हैं जहाँ से हम फ्यूल भी जनरेट करते हैं। तो इसका मतलब है कि जब इकोसिस्टम जो है, ये इको जोन्स जो हैं वो परफेक्टली काम कर रहे हैं, वो अपने जो है वो एनिमल, उस जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है और जो नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो एक दूसरे के ऊपर जो है वो डिपेंड कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ चल रहे हैं। तो सबसे पहले जो है वो बायोमास की प्रोडक्शन होगी। बायोमास की प्रोडक्शन जो है इनफैक्ट जो है वो एक एनर्जी फ्लो का जो है वो स्टार्टिंग पॉइंट बन जाएगी। एक एनर्जी एक लेवल से दूसरे लेवल के ऊपर जो है वो जाएगी। अब ये सारी की सारी अगर गौर से देखा जाए तो ये एक डायनामिक किस्म का जो है वो लाइफ प्रोसेस है। स्टार्ट जो है वो सन की एनर्जी से हो रहा है और ज़मीन के ऊपर जो है वो प्लांट मटेरियल से स्टार्ट हो रहा है, वहाँ से एनर्जी जो है एक लेवल से दूसरे लेवल तक जा रही है। तो ये जो डायनामिक सा प्रोसेस है ये जो है वो पूरे जो है वो बायोस्फीयर, जिसमें आप पूरी जो है ज़मीन, पूरी कायनात ले लें, ये उसके एक छोटे सारे हिस्से के ऊपर जो है वो पाया जाता है। लेकिन ये इको जोन्स जो हैं ये कोई सेपरेट जोन नहीं है, बल्कि ये एक दूसरे के साथ जुड़े हुए जोन्स हैं। एक के बाद दूसरा जोन, दूसरे के बाद तीसरा जोन, इनके दरमियान कोई शार्प डिफरेंसेस नहीं है। तो ये जो बेसिकली इकोसिस्टम्स हैं, इन्हीं को जो है वो इको जोन्स जो हैं, इन्हीं को दर हकीकत हम इकोसिस्टम्स कहते हैं। अब ये इकोसिस्टम्स जो होते हैं ये आ, जो है वो विदन उनके अंदर भी अपने जो है हैबिटेट के अंदर, उस इकोसिस्टम के अंदर भी इंटरेक्शंस हैं, वो इंटरडिपेंडेंट हैं। वहाँ पे जो एनिमल्स रह रहे हैं, वहाँ पे जो प्लांट्स पाए जाते हैं, वहाँ पे जो हवा है, वहाँ जो टेम्परेचर है, वहाँ पे जो वाटर सोर्स है, वो तमाम की तमाम चीज़ें एक दूसरे के ऊपर डिपेंड कर रही हैं। उनकी जो है जो जानदार चीज़ें हैं उनका जो वहाँ पे रह, रहने की वजह है, वो वजह यह है कि वो उन चीज़ों को जो non living organism, non living part है, वो उसको जो है वो एक्सप्लोर कर रहे हैं, वो फिर ही ज़िंदा हैं। और वो वहाँ पे जो चीज़ें मौजूद हैं, वो जितने रिसोर्सेज हैं वो उतने उस पॉपुलेशन के लिए, उन स्पीशीज़ के लिए जो है वो काफ़ी हैं। अब चूँकि इको जोन्स या इकोसिस्टम जो है उनके दरमियान कोई शार्प लाइन नहीं है, लिहाजा एक जो है इंटरेक्शन, एक जो है वो इंटरडिपेंडेंस जो है वो विद इन इकोसिस्टम पाई जाती है और एक इंटरडिपेंडेंस जो है वो बिटवीन द इकोसिस्टम्स पाई जाती है। यानी कि एक के बाद जो है वो इकोसिस्टम।
दूसरे इकोसिस्टम में ग्रेजुअली एक ट्रांजिशनली जो है वो जोन से मर्ज होता हुआ जो है वो दूसरे इकोसिस्टम के अंदर चला जाएगा। तो ये अगर हम देखें तो हमारे पास जो है वो इंटर जो है डिपेंडेंस या इंटर रिलेशनशिप जो है वो आएगा within ecosystem, within eco zones and between the eco zones. अब इसमें हम अगर पाकिस्तान की जो है वो एग्जांपल ले लें तो पाकिस्तान का नक्शा जो है वो हमें यहाँ पे मैप नज़र आ रहा है, ये थ्री डी जो है वो मैप है। हमें इसमें कुछ चीज़ें बहुत वाज़ेह जो है वो नज़र आ रही हैं। अगर गौर से देखा जाए तो जो है हमारे यहाँ से जो इसकी वाइट सी लाइंस हैं ये बेसिकली इसकी इंटरनेशनल बाउंड्री को जो है वो ज़ाहिर करती हैं, और जहाँ जहाँ पे ग्रीन पार्ट है वो वहाँ पे पता चलता है कि यहाँ पे ग्रीनरी है। और जो है जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ नॉर्दर्न साइड की तरफ जाएंगे, यहाँ पे एक जो है वो कंपास भी बना हुआ है जहाँ पे हमें नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट का पता जो है वो चल जाता है। तो जो नॉर्दर्न साइड है वहाँ पे ज़रा देखिए कि बहुत ग्रीनी और उसके बाद बिल्कुल जो ऊपर वाला हिस्सा है एक्सट्रीम नॉर्थ है, जो बॉर्डर हमारा जो है चाइना या रशिया के साथ मिल रहा है, वहाँ पर जो है वो वाइट जो है वो नज़र आ रहा है। इसका मतलब है वहाँ पर जो है वो बिल्कुल डिफरेंट किस्म का इकोसिस्टम होगा। अगर इसको हम वर्टिकल जो है वो हिसाब से देख लें तो हमें यहाँ पे जो बिल्कुल ये हमारा जो बलूचिस्तान का हिस्सा है और यहाँ पे जो है वो पसनी ग्वादर है, यहाँ पे कराची का हिस्सा है, यह वाला इकोसिस्टम या इकोजोन डिफरेंट है। इसके आगे जाएंगे तो जो है वो हमें इकोजोन डिफरेंट नज़र आ रहा है, यहाँ हमें डेजर्ट्स भी नज़र आ रहे हैं। उसके आगे जाए तो हमें एग्रीकल्चर पार्ट नज़र आ रहा है, ये यहाँ पे माउंटेनस रेंज स्टार्ट हो रही है, ये जो है वो ग्रीन माउंटेन स्टार्ट हो रही हैं। उसके जैसे जैसे हम ऊपर जाते जा रहे हैं वैसे वैसे हमारे पास जो है वो डिफरेंट जो है वो टेम्परेचर, डिफरेंट जो है वो इकोजोन होता जा रहा है। ये वाला जो बिल्कुल ऊपर वाला एक्सट्रीम नॉर्थ है वहाँ पे जो है वो हमें सिर्फ और सिर्फ जो है वो बर्फ़ जमी हुई नज़र आती है। तो पाकिस्तान जो है वो अगर हम देखें तो ब्लेस्ड है with the highest mountain ranges, और जो मोस्टली जो जो बिल्कुल नॉर्दर्न हिस्सा है हमारा उसमें जो माउंटेन रेंजेस हैं वो बिल्कुल स्नो कवर्ड हैं। पाकिस्तान के पास जो है वो तीन माउंटेन रेंजेस जो हैं वो आपस में मिलती हैं। एक हिंदूकश हिमालय हिंदूकश है जो कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के जो है वो बॉर्डर के दरमियान है। एक जो है वो हिमालयंस हैं जो कि पाकिस्तान और इंडिया के जो है वो आ, साथ मिलती हैं, ये रेंज है। और एक काराकोरम की जो है वो रेंज है जो कि पाकिस्तान और चाइना के दरमियान जो है वो हमें मिलती है। अब ये वाली जो हिस्सा है, ये रेंजेस हैं, ये बिल्कुल ऊपर की साइड पर जो है वो आपस में फिज़िकली जो है वो हमें ज़मीन पर मिलती हुई भी नज़र आती हैं। और जो है ये जो स्नो कवर्ड माउंटेन्स हैं हमारी, ये बेसिकली जो पाकिस्तान के प्लेन एरियाज़ हैं उनमें जो वाटर सोर्स है वो उसका सबसे बड़ा माख़ज़ है। अब ये जो स्नो लाइन है हमारी, जिसे स्नो लाइन हम कह लें, जहाँ से जो है वो स्नो इसके नीचे जो है वो नहीं पाई जाएगी, बल्कि बहुत ठंडा जो है वो इलाका पाया जाएगा। तो वहाँ पे जो है स्नो लाइन और सदर्न स्लोप्स जो हैं इनकी, वहाँ पर आपको स्नो जो है कम मिलेगी। अब इसमें जो हमारे पास जो रेंजेस आती हैं उसमें जो काराकोरम रेंज है वो हमारी स्टार्ट होती है five thousand six fifty metres above, और जो वेस्टर्न हिमालयंस हैं ये स्टार्ट होती हैं फाइव थाउजेंड वन एटी मीटर से, इससे अबव हैं ये सारी की सारी, क्योंकि इसमें जो के टू है वो हाईएस्ट पॉइंट के ऊपर जाती है। और दूसरी बात ये कि ये जो यहाँ पर जो हमारे पास स्नो कवर्ड माउंटेन्स हैं, बेसिकली ये दुनिया की जो है वो लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट ग्लेशियर्स हैं after south and north pole. या हमें बर्फ़ वहाँ मिलती है या जो है वो इन जो है वो रेंज जो है वो पाकिस्तान की ये जो नॉर्दर्न इलाके हैं यहाँ पे जो पहाड़ी सिलसिले हैं यहाँ पर मिलती है। लेकिन ये सिर्फ इतने हिस्से पे, इस छोटे से पहाड़ी सिलसिले के या इतने सारे हिस्से में जहाँ जो हमारा हिस्सा फाइव थाउजेंड से अबव सेवन थाउजेंड तक जाता है, वहाँ पर भी हमें जो है वो डिफरेंट एल्टीट्यूड्स मिलते हैं। और ये डिफरेंट एल्टीट्यूड्स जो हैं वो शार्पली एक दूसरे से जो है उसमें टेम्परेचर में और जो है प्रेसिपिटेशन यानी कि रेनफॉल के अंदर जो है वो वेरी करते हैं। तो एक स्पेक्ट्रम सा जो है वो बन जाता है। स्पेक्ट्रम ऐसे जैसे हम कौसे कज़ा बनाएं तो उसमें एक रंग जो है वो नीचे होगा और उसके बाद जो है वो एक एक रंग के बाद दूसरा रंग। तो यहाँ पर भी सिर्फ इतने से हिस्से के अंदर जो है वो हमें डिफरेंट इको जोन्स जो हैं वो मिल जाते हैं। तो ये डिफरेंट इको जोन अगेन क्या है, डिफरेंट जो है वो एक दूसरे से इंटरडिपेंडेंट इकोसिस्टम्स हैं। और ये इकोसिस्टम जो है वो जहाँ पे बिल्कुल बर्फ़ है वहाँ पर जहाँ पे ज़िंदगी पॉसिबल नहीं है वो भी हमारा जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा है। वो वाला जो है स्नो वाला हिस्सा जहाँ पे ज़िंदगी किसी हद तक पॉसिबल है वो भी जो है उसके नीचे आता है। उसके बाद जैसे जैसे हम नीचे चले आते हैं वहाँ पे ज़िंदगी की जो है वो शुरुआत या ज़्यादा जो ज़िंदगी है वो हमें नज़र आती है। ये डिफरेंट इको जोन्स हैं और ये जो है वो एक वर्टिकल स्पेक्ट्रम जो है वो बना रहे हैं। अभी हम सिर्फ इस रीजन को जो है वो डिफाइन कर रहे हैं, वहाँ पर हम देख रहे हैं। तो अगर सोचा जाए कि वो वो वाले इकोसिस्टम्स जहाँ बिल्कुल बर्फ़ है वो काम कैसे करेंगे, तो फिर हमारे लिए सोचने की बहुत सारी राहें जो है वो खुल जाती हैं कि यहाँ पर क्या चीज़ होगी, कैसे होगी, और ये ग्लेशियर्स जो हैं या ये जो स्नोई एरिया है क्या यहाँ पर कोई चीज़ पाई जाती है, अगर पाई जाती है, ज़िंदगी के कोई आसार हैं तो कैसे हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम वेदर्स के अंदर जानवरों का या प्लांट्स का ज़िंदा रहना मुश्किल है। वो कौन सी जो है वो पॉइंट है जहाँ पर आकर जानवर या जो प्लांट्स हैं वो ज़िंदा रहते हैं, या हम पहली जो है वो लाइफ कहाँ पे हमें नज़र आती है in the form of plants, जहाँ पे बायोमास इकट्ठा हो और उसके बाद जो है वो एनिमल लाइफ को सपोर्ट करे। अब ये जो आ, हम एल्टीट्यूडनल डिफरेंसेस जो है वो हम देख रहे हैं सिर्फ इस रीजन को, अगर सिर्फ इस जो है नॉर्दर्न रीजन को हम ज़रा क्लोज़अप के साथ देख लें तो हमें ये यहाँ पर ये हमें जो है अपना नॉर्दर्न हिस्सा नज़र आता है। इसमें ज़रा गौर से देखिए, ये हमारे ग्लेशियर्स हैं, ये डिफरेंट जो है वो पहाड़ी सिलसिले हैं, काराकोरम के ये पहाड़ी सिलसिला है, यहाँ हिमालयंस का पहाड़ी सिलसिला आ जाएगा। ये डिफरेंट पीक्स हैं और ये डिफरेंट पीक्स जो हैं उनकी हाइट डिफरेंट है। अब जब हाइट डिफरेंट है, कुछ जो है कम हैं, कुछ जो है वो ब्रॉडर पीक्स हैं, और ये ग्लेशियर्स जो हैं ये यहाँ पर जो है जहाँ पे बर्फ़ मुस्तकिल जमी हुई है, इनके जो है वो तमाम के तमाम नाम इन पहाड़ियों के और कहाँ पे जो है वो उसकी कितनी हाइट है, ये सब की सब बताई हुई है। अब जितनी जो है अगर आप यहाँ पे भी देखें तो एक छोटा सा स्पेक्ट्रम सा बन जाता है, ये कम हाइटेड जो है वो रेंज है, ये उससे ज़्यादा हाइटेड है, और ये सबसे ज़्यादा जो के टू है वो सबसे ज़्यादा जो है वो हाइटेड माउंटेन है। इसका मतलब है यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो डिफरेंट होगा, यहाँ पे प्रेसिपिटेशन जो है या रेनफॉल वो डिफरेंट होगी, इस वाले हिस्से में जो है वो टेम्परेचर वो डिफरेंट होगा, इसमें रेनफॉल डिफरेंट होगी, लेकिन इस बहुत एक एक्सट्रीम डिफरेंस या शार्प डिफरेंस नहीं होगा। यहाँ पे एक ओवरऑल जो है वो जो टेम्परेचर है जो कि परमानेंट, ये ऐसा इलाका है जहाँ पे परमानेंट जो है वो स्नो है, और परमानेंट स्नो का ये वो इलाका है जहाँ पे जो टेम्परेचर है वो बिलो ज़ीरो डिग्री जो है वो सेल्सियस थ्रू आउट द जो है वो ईयर रहता है। यहाँ पे जाना, यहाँ पे ज़िंदा रहना जो है वो उतना ही मुश्किल है। यहाँ पर जो है वो जैसे जैसे जो है वो पहाड़ी सिलसिले ऊंचे होते जाते हैं, जैसे जैसे जो है ये हम बर्फ़ीले पहाड़ों पे चढ़ते हैं तो हमें ऑक्सीजन की कमी का जो है वो सामना करना पड़ता है, तो ऑक्सीजन सिलेंडर साथ लेके जाने पड़ते हैं। तो जो क्लाइंबर्स हैं, जो माउंटेनियर्स हैं, वो अपने साथ ऑक्सीजन की सप्लाई रखते हैं और उसके बाद फिर इन जो है वो पहाड़ियों को और इन बड़े बर्फ़ीले पहाड़ों के ऊपर जो है वो इसको जो है जाते हैं, इसको सर करते हैं, और यकीनन ये बहुत बहादुरी का काम है। तो यहाँ पर भी इवन आप जो है वो देख सकते हैं कि जो है वो आपके पास छोटा सा एक स्पेक्ट्रम सा बन रहा है। गो कि यहाँ पे जो है वो सारा इलाका एक ही तरह का जो है वो इकोसिस्टम रखता है, मगर यहाँ पर अगर जो है दूसरी नज़र से देखा जाए तो यहाँ पे भी थोड़ा सारा जो है वो डिफरेंस आएगा हाइट में, और साथ में जो है प्रेसिपिटेशन में भी आ सकता है, साथ में जो है वो जो उसका टेम्परेचर है वो भी आ सकता है। और फिर अगर कोई जो है वो स्नो फिल्ड या स्नो कवर्ड पहाड़ी है तो वो या पहाड़ का सिलसिला है तो किसी पे चढ़ना आसान है और किसी पे चढ़ना जो है वो बहुत मुश्किल है।